नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से sharda classes Sikar में। आज की जो अपडेट है panchayati_raj LDC भर्ती 2013 से रिलेटेड है। लगातार इस भर्ती को लेके मैं अपडेट बता रही हूँ आपको। आपको पता है कि एक बार सब सारी इनका रिजल्ट आ चुका, वेटिंग लिस्ट आ चुकी थी एक बारह जिले को छोड़ के, सबकी मैंने अपडेट आपको बताई थी और Telegram पे सारी लिस्टें भी मैंने अपलोड की थी। अभी रिवाइज लिस्ट आनी स्टार्ट हो चुकी है। जैसे आपने आपत्ति दर्ज कराई थी, आपत्ति दर्ज कराने के बाद आपकी लिस्ट रिवाइज होकर लिस्ट आ रही है। लगभग 10 जिलों की संशोधित लिस्ट आ चुकी है, जिसको भी मैंने Telegram चैनल पे अपलोड कर दिया है। जिन कैंडिडेट्स ने नहीं देखा है, आप Telegram से जुड़े, इस भर्ती से रिलेटेड सारी अपडेट मैं Telegram चैनल पे अपलोड करती रहती हूँ। sharda classes Telegram चैनल है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आज का जो वीडियो है वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज आपके लिए वीडियो है कि आपके पास एप्लीकेशन नहीं है, एप्लीकेशन आईडी नहीं है, आपको ये देखना है आपका डीवी में सिलेक्शन हुआ या नहीं हुआ, आप कैसे चेक करें। तो आप अपने नाम से भी चेक कर सकते हैं। कल मैंने जैसे कि काफ़ी स्टूडेंट्स को बताया, काफ़ी स्टूडेंट कैंडिडेट का ये बार बार कमेंट था कि हम एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड नहीं कर पाए हैं, डाउन हम पहले वाला हमारे पास है नहीं। तो चैनल जैसे ही पोर्टल ने जैसे ही लिंक को एक्टिवेट किया था, मैंने आपको वीडियो बना के बताया था कि किस तरह से आप दोबारा से अपना फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन फिर भी काफ़ी कैंडिडेट्स के साथ दिक्कत आ रही है। काफ़ी कैंडिडेट के साथ ये दिक्कत आ रही है कि मैम हमारा नाम कौन से डिस्ट्रिक्ट में है नहीं है। तो आप अपने नाम के थ्रू चेक कर सकते हो कि आपका कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, आपका डीवी के लिए नाम आया भी है या नहीं आया है। तो आप ये चीज़ कहाँ से चेक करोगे, आज हम इस टॉपिक पे बात करेंगे। इससे पहले मैं आपको बता देती हूँ, ये इसका ऑफिशियल पोर्टल है जहाँ पे आप किसी भी डिस्ट्रिक्ट की लिस्ट को आप यहाँ से डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, ऑलरेडी मैंने हर वीडियो में डाला हुआ है, दोबारा से मैं डाल दूंगी, जहाँ से भी आप डायरेक्ट अपने डिस्ट्रिक्ट का पीडीएफ पे जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे आपकी आपके डिस्ट्रिक्ट की पीडीएफ है वो इस तरह से ओपन होके आ जाएगी। रिवाइज लिस्ट है या अभी रिवाइज होके नहीं आई है आपको पता लग जाएगा, क्योंकि जैसे ही ये ओपन होएगी, नेट पर डिपेंड करेगा कितना नेट है आपका, जैसे ही ओपन होएगी यहाँ पे डेट दिख जाएगी। अगर डेट आपकी 23 के बाद की है तो इसका मतलब है कि वो रिवाइज होके आई है, उससे पहले की है तो वो रिवाइज होके नहीं आई है। तो इस तरह से आपको पता लग जाएगा। मैक्सिमम है वो 27 के बाद ही रिवाइज होके आ रही है और काफ़ी सारे जिलों की एक तीस और एक को रिवाइज होके आ चुकी हैं। बाकी जितने भी आएंगी मैं आज आपको अपडेट करती रहूँगी, लगातार मैं अपडेट कर रही हूँ। आप चैनल के साथ बने रहें, Telegram चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लें।
हम बात करते हैं कि हम नाम से कैसे रिजल्ट को निकालेंगे, नाम से कैसे पता लगेगा कि आपका नाम है या नहीं है। उसके लिए आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले जाना है अपने, आप मोबाइल यूज करते हो या लैपटॉप, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है। मोबाइल यूज करते हो तो यहाँ पे मोबाइल में भी आप देखोगे इस तरह के तीन पॉइंट्स आएंगे जिन पे आपको क्लिक करके इसको डेस्कटॉप मोड में कन्वर्ट कर लेना है। एज it is खुलेगा जैसे लैपटॉप में खुलता है। अब आपको यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र में सर्च करना है एग्ज़ाम पी राज, जैसे आप, आपको ये सर्च करना है exam P Raj dot Rajasthan dot government dot in verification list. इस पे आप जैसे ही क्लिक करोगे, तो जैसे ही आप वेरिफिकेशन लिस्ट पे क्लिक करोगे तो वेरिफिकेशन लिस्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते ही आपके पास ये पोर्टल खुल के आ जाएगा। इसमें आपको क्या करना है, सबसे पहले कोई जिस डिस्ट्रिक्ट से आपने फॉर्म लगाया हुआ है उसको सेलेक्ट कर लेना है। मान लो हमने अजमेर सेलेक्ट कर लिया और गो पे जाना है। जैसे ही आप गो पे जाओगे ये अजमेर की लिस्ट खुल के आ जाएगी। यहाँ कैटेगरी वाइज दिया हुआ है, आप जिस भी कैटेगरी से हैं उसके सामने आप जहाँ शो लिखा हुआ है शो पे क्लिक करना है। मैंने मान लो मैं अजमेर की एक ये वाली लिस्ट है जो नई लिस्ट आई है, दोबारा से रिवाइज होके आई है। इस लिस्ट में हम देखते हैं किसी कैंडिडेट का नाम लेते हैं, देखते हैं और उसी नाम से हम सर्च करके देखते हैं। मान लो पहले नंबर पे है सुनील कुमार, तो हम सुनील कुमार को ही लेंगे और इसी को सर्च कर लेंगे। जैसे ही हमने सुनील कुमार को लिया, हम सबसे पहले जनरल वाली लिस्ट में था, वहाँ पे ये वाला पोर्शन खुल के आएगा आपके पास। जैसे ही ये वाला टैब खुल के आए, इसमें आपको सर्च पे जाना है। सर्च के ऊपर आपको नाम टाइप कर देना है। हालांकि मैंने पहले आ, ये प्रैक्टिकल करके देखा था इसलिए नाम आ रहा है। आपको टाइप करना है, आपको अपना नाम टाइप करना है और यहाँ पे सर्च पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सर्च पे क्लिक करोगे आपके पास ये पूरी डिटेल ओपन होके आ जाएगी। चाहो तो आप इसको बड़ा करके भी देख सकते हो। यहाँ से आप जैसे ही बड़ा करोगे यहाँ अप्लाइड डिस्ट्रिक्ट आ गया, यहाँ जेंडर आ गया, आप कौन से कैटेगरी से हो, ये कैटेगरी आई है यहाँ पे। इसके अलावा ये आपका नाम यहाँ पे है, यहाँ आपके एप्लीकेशन नंबर आ गए, ये आपका अप्लीकेंट का नाम आ गया, फादर्स नेम, मदर्स नेम और ये एड्रेस, कंप्लीट डिटेल आपके पास यहाँ से आ गई। तो आपको पता लग जाएगा, यहाँ से आप डायरेक्ट देख सकते हो कि आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपका नाम है या नहीं है। तो यहाँ से आप डायरेक्ट बिना लिस्ट के भी आप यहाँ से डायरेक्ट इस लिंक से चेक कर सकते हो। तो जो कैंडिडेट बार बार मैसेज कर रहे हैं कि मैम हमारा आया नहीं आया, हुआ नहीं हुआ, हमारा नाम है नहीं है, तो वो सारे कैंडिडेट इससे चेक कर सकते हैं, डायरेक्ट अपने नाम से चेकआउट कर सकते हैं कि आपका नाम इसमें लिस्ट में है या नहीं है। इसके अलावा मैंने आपको कल एक कल भी आपको बताया था कि आपका अगर एप्लीकेशन फॉर्म नहीं मिल रहा है तो आप एप्लीकेशन फॉर्म को दोबारा से डाउनलोड कर सकते हो। इसके लिए आपको क्या करना है, उसी वापस से उसी पे जाना है, exam P Raj dot Rajasthan dot government dot in verification list. इसमें यहाँ ऊपर आपका पोर्टल आ रहा है और दूसरे नंबर पे, कभी ये दूसरे नंबर पे आएगा तो कभी ये तीसरे नंबर पे, दूसरे नंबर पे कभी वेरिफिकेशन लिस्ट आ जाएगी तो कभी ये तीसरे नंबर पे। तो ये वैकेंसी लिस्ट जो लिखा हुआ है इस पर जैसे ही आप क्लिक करोगे, क्लिक करते आपके पास ये पोर्टल खुल के आ जाएगा। इस पोर्टल में यहाँ से गेट फिल फील्ड फॉर्म पे आप क्लिक करोगे तो आपका फॉर्म खुल के आ जाएगा और यहाँ से आपके पास टोकन स्टेटस आ जाएगा। तो जैसे ही आप फिल फॉर्म पे क्लिक करोगे, फिल फॉर्म पे क्लिक करने के बाद यहाँ आपको एप्लीकेशन आईडी डालनी है। जो कैंडिडेट ये कह रहे हैं कि मैम हमारा हमारे पास एप्लीकेशन नंबर नहीं है, तो मैंने अभी आपको बताया था इस तरह से आप अपना एप्लीकेशन नंबर देख सकते हो। आप सीधा ये वाला जो अभी मैंने आपको बताया, ये लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगी और Telegram पे भी डाल दूंगी, जहां से आप डायरेक्ट इस पे पहुंच सकते हो। यहां पहुंच के आप अपना नाम डाल के यहां से आप अपने एप्लीकेशन नंबर देख सकते हो। तो यहाँ आपको आपकी एप्लीकेशन आईडी डालनी है, उसके बाद टोकन नंबर और एप्लीकेशन आईडी दोनों में से कोई एक चीज़ डालनी है। तो आपके पास टोकन नंबर आपको याद नहीं है, एप्लीकेशन आईडी मैंने आपको बता दी है, वहाँ से आपको देखनी है और यहाँ डाल देनी है। अब आती है डेट ऑफ बर्थ और मोबाइल नंबर में से दोनों में से कोई एक चीज़ डालनी है। अगर ऐसा है कि आपका मोबाइल नंबर चेंज हो चुका है, आपको याद नहीं है आपका मोबाइल नंबर, तो यहाँ अब आप क्या कर सकते हो, यहाँ से सिर्फ आपको अपनी date of birth, date of birth तो सबको याद ही रहती है, नहीं रहती तो टेंथ की मार्कशीट में देख लो। तो यहाँ से आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है, यहाँ एप्लीकेशन आईडी डालनी है और ये कैप्चा फिल करना है। यहाँ पे इस जगह पे जो कैप्चा आपको दिख रहा है, ये कैप्चा फिल करके जैसे ही आप गेट डिटेल पे करोगे, गेट डिटेल पे क्लिक करते ही आपके पास आ जाएगा। अभी मैंने, मेरे पास तो कोई डेटा है नहीं, मेरे पास एप्लीकेशन आईडी भले ही सबकी है लेकिन डेट ऑफ बर्थ और मोबाइल नंबर है नहीं, तो मैं निकाल के आपको बता नहीं सकती हूँ। तो ये यहाँ पे बता रहे कि आपको एक एप्लीकेशन आईडी या टोकन नंबर में से कोई एक सेलेक्ट करना है, फिर आपको ये कहेगा कि डेट ऑफ बर्थ और मोबाइल नंबर में से कोई एक चीज़ सेलेक्ट करनी है। तो इस तरह से आप अपना ये डाउनलोड कर सकते हो। जैसे ही मैंने कल आपको बताया, लगातार कमेंट्स आ रहा था कि मैम हम डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं, तो ना करने का रीज़न यही होगा कि आप सीधा मोबाइल नंबर लगा रहे होंगे या सीधी एप्लीकेशन आईडी लगा रहे हो, उससे नहीं हो रहा है। पहले एप्लीकेशन आईडी लगानी है, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ या मोबाइल नंबर में से कोई एक चीज़ लगानी है। ऑप्शन आपके पास दोनों में से जो आप अच्छा लगे वो लगा सकते हो और उससे आपका ये एप्लीकेशन फॉर्म है वो डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद भी कोई दिक्कत आती है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। हालांकि कल काफ़ी कमेंट आए लेकिन मेरी तबीयत डाउन होने की वजह से मैं रिप्लाई नहीं कर पाई, सॉरी फॉर दिस। अभी आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं, मैं कोशिश करूंगी आपके प्रॉब्लम्स का सॉल्व करने की। इसके अलावा जो कमेंट मुझे ज़्यादा लगेंगे उसके ऊपर मैं वीडियो भी बना दूंगी।
बाकी जितनी भी अपडेट्स हैं आपकी इस वैकेंसी से रिलेटेड, मैं सारी अपडेट्स आपको इस चैनल पे कवर करती हूँ। इसके अलावा जो मैं वीडियो नहीं बना पाती हूँ किसी भी रीजन से, तो मैं Telegram पे पीडीएफ हंड्रेड परसेंट अपलोड करती हूँ। Telegram पे मैं आपको अपडेट करती रहती हूँ, तो आप Sharda classes Telegram channel join कर लें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसी तरह की अपडेट पाने के लिए चैनल के साथ जुड़े रहें। कमेंट करके ज़रूर बताएं अपडेट कैसी लगी। कोई भी आपकी प्रॉब्लम हो तो भी आप कमेंट कर सकते हैं। इसी प्रकार चैनल के साथ बने रहें। Thank you so much friends for watching this video.